नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Technology Keeda चैनल के अंदर। और आज मैं आप लोगों को बताऊंगा WPF का दूसरा वीडियो ट्यूटोरियल और इसमें हम लोग बात करेंगे विंडोज़ क्लास के बारे में। तो दोस्तों, आप लोगों को पता है कि जब हम लोग WPF application को ओपन करते हैं, जब या हम लोग कोई भी WPF application बनाते हैं, एक नई एप्लीकेशन हम लोग बनाते हैं, तो हम लोगों को एक पेज जो है वो डिफ़ॉल्ट में मिलता है मैन विंडो डॉट ज़ैमल के नाम से, जैसा कि आप लोगों को स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है मैन विंडो डॉट ज़ैमल। और हम लोग सॉल्यूशन एक्सप्लोर में देखते हैं तो ये हम लोगों को मिलता है मैन विंडो डॉट ज़ैमल। ठीक है, आज हम लोग जो बात करेंगे वो बात करेंगे हम लोग Window Class की। तो हम लोग इसको और भी एक्सपेंड कर देते हैं ऊपर। तो ये देखिए Window Class है, आप लोगों को दिखाई दे रहा है। इसका जो रूट एलिमेंट है Window Class का वो एक्चुअली में विंडो ही है, और ये विंडो एलिमेंट जो है वो यहाँ से यहाँ तक है, मतलब इसमें सिर्फ आप लोगों का एक ही चाइल्ड कंट्रोल आ सकता है। पहले हम लोग बाद में बात करेंगे चाइल्ड कंट्रोल की तो, लेकिन विंडो attribute ये जो है विंडो एलिमेंट जो है वो रूट एलिमेंट होता है इसका, जो डिफाइन करता है इस विंडो की साइज़ को। जैसे मैं इसको रन कर लेता हूँ एक बार, थोड़ा सा टाइम लगाएगा रन करने के लिए, नहीं रन हो चुका है। देखिए इसमें देखिए विंडो का जो ये बॉर्डर है आप लोग देख सकते हैं, विंडो के अंदर कौन ये बॉर्डर है पूरा का पूरा आप लोग देख सकते हैं। इसमें शेडो भी आ रहा है थोड़ा सा नीचे। तो आप लोग देख सकते हैं कि विंडो जो एलिमेंट होता है वो बेसिकली किसके लिए डिज़ाइन किया जाता है। ये जो विंडो है आप लोगों का, इसका पूरा का पूरा श्रेय जो है इस विंडो रूट को जाता है। ये जो डिफाइन करता है वो आप लोगों का ये icon डिफाइन करता है, ये title डिफाइन करता है, विंडो का जो title है, icon है विंडो के अंदर, मिनिमाइज बटन है, मैक्सिमाइज बटन है, क्लोज बटन है, बॉर्डर है, ये सारा का सारा इस विंडो रूट के अंदर ही एलिमेंट के attribute के द्वारा दिखाया जाता है। जैसे कि यहाँ पर दिखाया गया है, title दिखाया गया है, विंडो की हाइट है, विंडो की विड्थ है। जो डिफ़ॉल्ट attribute मिलते हैं इसमें हम लोग सबसे पहले बात करते हैं इसकी एक्स क्लास attribute की। एक्स क्लास attribute है ये तो हमारा टेस्ट WPF application जो है वो तो हमारे प्रोजेक्ट का नाम है, टेस्ट WPF application. आप लोग देख सकते हैं सॉल्यूशन एक्सप्लोरर में जाकर टेस्ट WPF application. और ये जो मैन विंडो है ये इसकी क्लास का फाइल है, क्लास फाइल नेम है, जो कि इसकी कोड बिहाइंड फाइल भी बोलते हैं हम लोग। और ये एक पार्शियल क्लास होती है। आप लोग इसको एक्सपेंड करके देखेंगे तो ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है main window dot XAML dot C S file. जब आप लोग इसे ओपन करके देखेंगे तो ये डिफ़ॉल्ट में आप लोगों को एक पार्शियल क्लास मिलेगी। पार्शियल इसलिए होती है क्योंकि ये इसके साथ कंबाइंड होती है, मैन विंडो ज़ैमल फाइल के साथ कंबाइंड होती है, और जब ये जब ये रन होती है तो फुल विंडो मोड में आ जाता है। तो आप लोगों को समझ में आ गई कि ये विंडो रूट एलिमेंट है जो डिफाइन करता है title का, मैन विंडो का, हाइट का, विड्थ का, वगैरह वगैरह का। अब यहाँ पर जो मेन Attributes होते हैं वो देखिए यहाँ पर ये कुछ X M L N S कुछ लिखकर एक्स डी एम सी, ये जो है शॉर्टकट्स हैं इनके।
X D M C locals, ये सारे शॉर्टकट्स हैं, ये नेम स्पेसेस हैं सारे के सारे, और ये डिफाइन करते हैं, इनको हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में ज़रूर पढ़ेंगे। और इन सभी को हम लोगों को डिफाइन कैसे करना है वो मैं बाद में आप लोगों को बता दूंगा, जब भी कोई एरर आए तो ये XAML file को रिजॉल्व आप लोगों को वही कंट्रोल और डॉट पीरियड से ही करना है। तो ये विंडो एलिमेंट है। विंडो एलिमेंट के कुछ attribute हैं, जैसे मैंने बता दिया आप लोगों को, title है, हाइट है, विड्थ है, icon है, क्लास फाइल है, और भी बहुत सारे हैं। तो आप लोगों ने देखा कि title के अंदर मैन विंडो लिखा हुआ है, हाइट है इसकी 450 और विड्थ है 800। तो इन तीनों attributes का जो मतलब है वो आप लोगों के सामने है कि title के ऊपर आप लोगों का मैन विंडो यहाँ पर लिखा हुआ आएगा। icon जो वो डिफ़ॉल्ट है जो आप लोगों को मिला है, और ये मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और क्लोज का बटन है। हाइट जो है वो 450 यहाँ पर है और 800 जो है वो विड्थ है। अब हम लोग इसमें icon फाइल जो है वो सेट करते हैं। icon इक्वल्स टू, हमारे पास ऑलरेडी जो है वो icon फाइल जो है वो है T K dot J P G के नाम से, और icon को सेट करने से पहले इसको रिसोर्स बनाना पड़ता है। तो सबसे पहले प्रॉपर्टीज़ पर जाइए और बिल्ड एक्शन में आप लोगों के पास नन मिलेगा यहाँ पर, ठीक है। तो उसको क्या आप लोगों को क्या करना है, रिसोर्स करना है। रिसोर्स करने के बाद आप लोग यहाँ पर दे सकते हैं T K dot J P G. ये इसे कोई सी आप लोग जो है फोल्डर में भी रख सकते हैं, तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं होगी। जब मैं सेव करूंगा और टेस्ट WPF application करूंगा तो icon जो है वो आप लोगों के टॉप लेफ्ट कॉर्नर के अंदर जहां पर डिफ़ॉल्ट icon था वहां पर रिप्लेस होकर ये आप, आ, जो हमारा icon है वो आप लोगों को डिस्प्ले हो जाएगा। अब दूसरी प्रॉपर्टी हम लोग इसमें देख लेते हैं ResizeMode की, कि ResizeMode यानी कि विंडो की साइज़ को रिसाइज किया जा सकता है नहीं। Can minimise का मतलब होता है कि आप लोगों को मैक्सिमाइज जो बटन है वो आप लोगों का इसमें डिसेबल हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए can minimise है तो मैक्सिमाइज जो बटन है वो देखिए इसमें जो है वो डिसेबल टाइप है, ओके, मिनिमाइज हो सकता है। अब हम लोग मिनिमाइज को देख लिया हम लोगों ने। उसी प्रकार है रिसाइज, रिसाइज ग्रिप के साथ है, और आप लोगों का लास्ट ऑप्शन है नो रिसाइज। नो रिसाइज करोगे तो रिसाइज नहीं कर सकता एंड यूज़र। एंड यूज़र का मतलब होता है क्लाइंट। और अगर आप लोग इसे can resize with grip कर देते हो तो नीचे आप लोगों की डॉट डॉट जैसा एक सिंबल बन जाएगा। नो रिसाइज देख लीजिए, नो रिसाइज में आप लोगों को विंडो एप्लीकेशन को आप लोग जो हैं इस WPF application को रिसाइज नहीं कर सकते, यहाँ पर एरो का सिंबल नहीं बनेगा। और अगर हम लोग इसको देख लेते हैं can resize with grip, तो ग्रिप के अंदर एक नीचे डॉट डॉट जैसा बन जाएगा जो आप लोगों की ग्रिप को बताएगा। यहाँ पर देखिए डॉट डॉट बन जाएगा और इसको हम लोग रिसाइज कर सकते हैं, ठीक है। तो आप लोगों ने ResizeMode देख लिया। अब इसकी नेक्स्ट प्रॉपर्टी आप लोगों के पास है ShowInTaskbar. Show in task bar, task bar में डिफ़ॉल्ट में आप लोगों का ट्रू होता है, लेकिन अगर आप लोग फॉल्स कर देंगे तो आप लोगों की टास्क बार में जो विंडो है वो शो नहीं होगी। जैसे कि मैं एप्लीकेशन को देख रहा हूँ तो यहाँ पर टास्क बार के अंदर ये एप्लीकेशन जो है वो शो नहीं होगी। अदर अदरवाइज़ अगर आप लोग इसे कुछ भी नहीं करते हैं तो ये आप लोगों की टास्क बार में शो होने लगेगी। डिफ़ॉल्ट में इसका ट्रू होता है ShowInTaskbar का, तो ये आप लोगों की यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएगा।
इतनी बात समझ में आ गई। और बहुत सारे इसके attribute हैं, जैसे कि Topmost भी एक attribute है जिसमें आप लोगों का विंडो हमेशा Topmost पे रहेगा। विंडो की स्टेट का भी एक है और डिफरेंट टाइप्स के और भी कोई attribute हैं। अगर आप लोग यहाँ पर देखना चाहें तो इंटेलिजेंस आप लोगों को डिफाइन कर देगा, ResizeMode, loaded icon, background वगैरह वगैरह। विंडो स्टार्टअप लोकेशन क्या होना चाहिए मैनुअली आप लोग डिसाइड कर सकते हैं। तो डिफरेंट टाइप्स के आप लोगों की प्रॉपर्टीज़ हैं, इसमें आप लोग डिफाइन कर सकते हैं। वन बाय वन हम लोग सभी के बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन आज के लिए इतना ही। फिर मिलते हैं एक अच्छे से नए वीडियो के साथ, और ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ ताकि हम लोगों को आप लोगों का प्यार मिलता रहे। लेकिन प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा चैनल को, ताकि आप लोगों की दुआएं हमारे साथ रहे और हमारा चैनल ग्रो करे और हम लोग आप लोगों को एक अच्छी सी लाइब्रेरी जो है टेक्नोलॉजी से रिलेटेड तैयार करके दें। धन्यवाद।